ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है health, dimensions of health and determinants of health. Class शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, कुछ भी लिखने की ज़रूरत नहीं है। क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, वहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। तो शुरू करते हैं हमारा concept of health and diseases का अगला topic, sorry concept of health and disease का पहला topic, that is health, its dimensions and determinants. तो भाई सबसे पहली चीज़ होती है कि health का मतलब क्या होता है। याद रखना डेफिनेशन, कुछ चीज़ों की डेफिनेशन आपको पता होनी चाहिए और ये एक स्टार क्वेश्चन है कि भाई health की डेफिनेशन तो आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि कुछ चीज़ें हैं जो आपको क्या करा सकती हैं, फेल करा सकती हैं, और उनमें से है health की डेफिनेशन। वो होता है ना, एक बेसिक चीज़ होती है कि भाई इंग्लिश मीडियम के हो तो आपको ए बी सी डी तो आनी चाहिए, वरना हम फेल कर देंगे, और हिंदी मीडियम के हो तो आपको दो का पहाड़ा आना चाहिए, वरना हम फेल कर देंगे। क ख ग तो वैसे भी आज भी नहीं आता किसी को। वैसे ही psm है, psm में अगर आपको health की डेफिनेशन नहीं आती तो भाई साहब बहुत मुश्किल है, समझ गए। तो health की डेफिनेशन तो आपको आनी ही चाहिए। अगर आपका वाइवा बहुत ही बुरा जा रहा है तो आपसे सबसे आखिरी में एग्जामिनर बोलेगा भाई साहब तुम health की डेफिनेशन बताओ और जाओ, तो ये तो बननी ही चाहिए, ठीक। तो सबसे पहली चीज़ कि भाई health का मतलब क्या होता है। Health is a state of physical, mental and social wellbeing. मतलब health जो है उसमें तीन चीज़ें मुख्यतः आती हैं। हमारी फिजिकल health यानी शारीरिक रूप से हम ठीक हैं कि नहीं, हमारी मेंटल health यानी मानसिक रूप से हम ठीक हैं कि नहीं, और सोशल health. सोशल मतलब आसपास के लोग, आसपास के वातावरण, सोशल, हम कितने सोशल हैं। ये सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट्स नहीं है कि भाई साहब आपके एफबी पे इतने लोग हैं, इंस्टा पे इतने फॉलोअर हैं, ट्विटर पे ऐसा वैसा। वर्चुअल की बात नहीं हो रही, एक्चुअल। तो एक्चुअल में आप सोशली कितने एक्टिव हो वो डिफाइन करती है कि आप हेल्दी हो कि नहीं। तो फिजिकल, मेंटल और सोशली हेल्दी हो, ठीक है। अब याद रखना इसके बाद वाली पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, that is not merely an absence of disease और इन्फर्मिटी। इसका मतलब क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Not merely an absence of disease और इन्फर्मिटी का मतलब है ऐसा नहीं है कि अगर आपको कोई डिजीज नहीं है तो आप हेल्दी हो, नहीं। हो सकता है कि भाई को कोई बीमारी नहीं हो, एकदम फिट एंड फाइन दिख रहा हो, लेकिन मानसिक रूप से कुछ पंगे चल रहे हों उसके दिमाग में और कुछ कर ले, तो इज ही हेल्दी? नहीं, हेल्दी नहीं था वो। तो ये सेकंड लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना कि इसका मतलब याद रखना, ऐसा नहीं है कि आपको कोई डिजीज नहीं है तो आप हेल्दी हो, ठीक है। Not merely an absence of disease और इन्फर्मिटी का मतलब है कि आपको अगर कोई डिजीज नहीं है तो आप हेल्दी हो, ऐसा नहीं है।
ओके, और एक नई चीज़ जुड़ी थी कि ability to lead socially and economically productive life. आप में इतनी क्षमता होनी चाहिए कि आप सोशली भी प्रोडक्टिव हो, यानी कि कम्युनिटी में भी एक प्रोडक्टिव रोल प्ले कर रहे हो, साथ में इकोनॉमिकली भी प्रोडक्टिव हो, यानी कि आप काम कर रहे हो, पैसा कमा रहे हो, जिससे अपना अपने परिवार का ख्याल रख सको। तो socially and economically productive life आप जी रहे हो कि नहीं, ये भी डिफाइन करता है कि आप हेल्दी हो कि नहीं। ठीक, तो भाई साहब डेफिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखनी है। और जब मैं हमेशा बोलता हूँ, जब भी कोई डेफिनेशन है अगर बड़ी है तो उसको तीन भागों में विभाजित कर लो। अगर हम health की डेफिनेशन बोलें तो हम सबसे पहला भाग कौन सा होगा? Health is a state of physical, mental and social wellbeing. खत्म। हमारा फिजिकली, मेंटली और सोशली हमको हेल्दी रहना है। सेकेंड पार्ट कौन सा रहेगा? And not merely an absence of disease और इन्फर्मिटी। ऐसा नहीं है कि आपको कोई बीमारी नहीं है, इसका मतलब आप हेल्दी हो। थर्ड पार्ट इज कि ability to live lead a socially and economically productive life, यानी आप में इतनी क्षमता भी होनी चाहिए कि आप सोशली और इकोनॉमिकली प्रोडक्टिव लाइफ, यानी कि आप पैसे भी कमा रहे हो, सोशली एक्टिव पार्टिसिपेट भी कर रहे हो, और आप में इतनी क्षमता है कि आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रख सको। समझ गए? Socially and economically productive life, ये बहुत इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है, आपको कंठस्थ होनी चाहिए। अगर आपसे कोई पूछे health की definition, health is a state of physical, mental and social wellbeing and not merely an absence of disease और infirmity and ability to lead a socially and economically productive life. एकदम ऐसा रट्टाफाई कर लेना इसको, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक, तो ये तो हमने समझ लिया कि health क्या होती है और health किन किन चीज़ों पे डिपेंड करती है। अब ना इसके दो मुख्य चीज़ें आएंगी, एक आएंगे health के डायमेंशंस और दूसरी आएगी डिटर्मिनेंट्स। तो भाई health के डायमेंशंस क्या होते हैं? देखो dimensions, three dimension, four dimension हम पढ़ते हैं। ऐसे ही health के ना अलग अलग डायमेंशंस हैं जिनकी वजह से हम हेल्दी या अनहेल्दी होते हैं। तो एक तो health का फिजिकल डायमेंशन है। फिजिकल डायमेंशन का मतलब हमारा शरीर। तो हमारे शरीर का हर सेल और हर ऑर्गन अगर बहुत अच्छे से काम कर रहा है अपने आप में और बाकी बची हुई बॉडी के साथ, तभी हम हेल्दी हैं। समझ गए? फिजिकल डायमेंशन का मतलब क्या है? फिजिकल डायमेंशन का मतलब है जब हमारे शरीर का हर अंग, हर सेल आपस में मिलके अच्छे से काम कर रहे हैं और बाकी बची हुई बॉडी से भी परफेक्ट हार्मोनी में, परफेक्ट मिलजुल के काम कर रहे हैं, तो वो health का एक डायमेंशन है, तो हम हेल्दी रहेंगे।
अगला डायमेंशन क्या है health का? फिजिकल तो हो गया हमारा शरीर या फिजिकली हम। अगला है मेंटल डायमेंशन, मानसिक रूप से हम हेल्दी हैं कि नहीं, उस वो डायमेंशन कैसे कहेंगे? देखो मेंटल health का मतलब क्या होता है? मेंटल health का मतलब होता है हमने एक बैलेंस बना के रखा है अपने आप में और अपने आसपास के वातावरण में। ये बैलेंस बिगड़ता है ना तब हमारा दिमाग खराब होता है, गुस्सा आता है, उदास होते हैं। अगर ये सब नहीं होता है तो हम वेल बैलेंस्ड हैं, हम मेंटली हेल्दी हैं। तो मेंटली हेल्दी होने के लिए हम अच्छे से बैलेंस बना के रखते हैं अपने अपने विचारों में और आसपास के वातावरण में। That is mental dimension of health. तो अगर ये डायमेंशन बिगड़ा तो भी आपकी health खराब हो सकती है, ठीक है। फिजिकल डायमेंशन बिगड़ा तो health खराब हो सकती है, मेंटल डायमेंशन बिगड़ा तो health खराब हो सकती है। फिर आता है सोशल डायमेंशन। सोशल डायमेंशन वही कि सोशली कितने एक्टिव हो, सोशली कितना एक्टिव रोल प्ले कर रहे हो, यानी कि आपके पास कितने सारे लोग हैं क्वांटिटी और क्वालिटी वाइज, और आप कितना कम्युनिटी में इन्वॉल्व होते हो, कितना समाज में अपना रोल प्ले करते हो, दैट इज सोशल डायमेंशन. यहाँ याद रखना, हम वर्चुअल सोशल होने की बात नहीं कर रहे हैं, हम एक्चुअल सोशली होने की बात कर रहे हैं। इंटरपर्सनल टाइज यानी आपके दूसरे लोगों से रिश्ते कैसे हैं, क्वांटिटी और क्वालिटी वाइज कितने लोग ऐसे हैं जिनसे आपके अच्छे रिश्ते हैं और वो रिश्ते या वो लोग कैसे हैं, ये भी डिपेंड करता है सोशल डायमेंशन में। और आप कितना आगे से आगे बढ़ के कम्युनिटी में अपना रोल प्ले कर रहे हो, वो भी सोशल डायमेंशन में आता है। तो ये भी एक health का डायमेंशन है जो कि अगर आपने ख्याल नहीं रखा तो आपकी health खराब हो सकती है। फिर आता है बहुत important, that is spiritual dimension. अब ना जब भी स्पिरिचुअल की बात होती है ना, स्पिरिचुअल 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 मतलब भगवान, स्पिरिचुअल मतलब भगवान, स्पिरिचुअल मतलब भगवान, नहीं, ऐसा नहीं है। अगर आप पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा एक्चुअली स्पिरिचुअल किससे मतलब है, मीनिंग और पर्पस ऑफ लाइफ, जिंदगी का मतलब और उसका लक्ष्य देखना कि भाई हम करना क्या चाहते हैं जिंदगी में। तो स्पिरिचुअल डायमेंशन इस तरफ लेके जाता है health को कि भाई अगर एक इंसान के पास कोई एक लक्ष्य है कि मुझे ये करना है, या एक इंसान अपने ज़िंदगी का मतलब ढूंढने के लिए आगे निकलता है, that is actually spiritual dimension. ये डायमेंशन बहुत ही अजीब टाइप का है, मगर याद रखना कि वाइवा में ना आपसे जब पूछा जाता है स्पिरिचुअल डायमेंशन तो आप सीधा भगवान गॉड, भगवान गॉड, भगवान गॉड, याद रखना वो भी एक तरह के मीनिंग ऑफ लाइफ में जाता है, लेकिन वो एक पार्ट है, वो पूरा स्पिरिचुअल डायमेंशन नहीं है। तो अगर आपसे कोई पूछे स्पिरिचुअल डायमेंशन तो आप बोलोगे कि ज़िंदगी का वो हिस्सा जब इंसान इस खोज में निकलता है कि उसकी ज़िंदगी का मतलब क्या है, उसकी ज़िंदगी का लक्ष्य क्या है। That is when individual strives for, कि ढूँढने निकलता है कि मतलब क्या है ज़िंदगी का, लक्ष्य क्या है ज़िंदगी, क्या करना चाहता है, दैट इज़ उसका स्पिरिचुअल डायमेंशन। अब ये भी अगर बढ़िया चल रहा है तो आप हेल्दी रहोगे, ये भी बढ़िया नहीं है तो पंगे तो होने हैं। तो ये तो चार बेसिक डायमेंशन हो गए, फिजिकल, मेंटल एंड सोशल, और साथ में हो गया स्पिरिचुअल। उसके अलावा भी कुछ डायमेंशंस होते हैं। एक होता है इमोशनल डायमेंशन। अब इमोशनल डायमेंशन किससे रिलेटेड होगा? इमोशनल डायमेंशन वही मेंटल health के जैसे ही है, आपकी फीलिंग से रिलेटेड होता है इमोशनल डायमेंशन। इमोशनली आप हेल्दी हो, इमोशनली आप स्टेबल हो तो बढ़िया रहेगी health, नहीं है तो फिर पंगे तो होने ही है health में। एक बहुत इंपॉर्टेंट आता है वोकेशनल डायमेंशन। अब याद रखना यहाँ ना कंफ्यूज नहीं होना, इट इज़ नॉट वोकल, याद रखना it is vocational not vocal. Vocal मतलब आप बोलोगे गाने आने कैसे गाता है, नहीं ऐसा नहीं है। वोकेशनल का मतलब होता है एबिलिटी टू अर्न लाइवलीहुड, पैसे कमाने की क्षमता। तो वो भी एक तरह का ना डायमेंशन है health का। याद रखना कि अगर आप काम करते हो, अगर आपके पास जॉब है, तो वो एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपके health में, क्योंकि अगर आपके पास काम है तो बट ऑब्वियसली फिजिकली भी आप हेल्दी रहोगे, एक्टिव रहोगे, साथ में ना आप मेंटली भी हेल्दी रहोगे, क्योंकि आपको पता है कि आप अपना अपने परिवार का ख्याल रख सकते हो, आपके पास जॉब है, पैसे आ रहे हैं, तो वोकेशनल डायमेंशन। तो याद रखना वोकेशनल डायमेंशन वोकल डायमेंशन से कंफ्यूज नहीं होना, वोकल डायमेंशन नाम की कोई चीज़ नहीं होती है। उसके अलावा कुछ चीज़ों के नाम पता होने चाहिए, जैसे कि कल्चरल डायमेंशन, आपका कल्चर क्या है, रिलीजन क्या है, उस पर भी डिपेंड करता है कि health कैसी रहेगी, क्योंकि अलग-अलग कल्चर्स के अलग-अलग रहन सहन होता है, तो उस पर भी health डिपेंड करता है। इकोनॉमिकल डायमेंशन भी होता है कि भाई इकोनॉमिकली वीक हो कि इकोनॉमिकली स्ट्रांग हो, उस पर डिपेंड करता है कि ज़्यादातर उस पर डिपेंड करता है कि आप हेल्दी रहोगे कि नहीं। ये नहीं कि हमेशा ही डिपेंड करेगा, लेकिन हाँ डिपेंड करता है कि अगर आप इकोनॉमिकली वीक हो तो बीमारी होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, इकोनॉमिकली स्ट्रांग हो तो आप अपना ख्याल रख सकते हो, दवाई ववाई खरीद सकते हो। एनवायरमेंटल डायमेंशन, एनवायरमेंटल डायमेंशन का मतलब है आपके आसपास का वातावरण भी बहुत अहम रोल प्ले करता है आपके health में, तो वो भी एक डायमेंशन है। आसपास ठंड वाले वातावरण में रह रहे हो, गर्मी वाले वातावरण में रह रहे हो, साफ सफाई वाली जगह पे रह रहे हो, गंदगी वाली जगह पे रह रहे हो, उस पर भी बहुत डिपेंड करती है health. और फिर न्यूट्रिशनल डायमेंशन भी होता है। न्यूट्रिशनल डायमेंशन में क्या खाते हो, कितना खाते हो, कैसे खाते हो, इस पे भी डिपेंड करता है कि आपकी health कैसी रहेगी। तो ये सारे ना डायमेंशंस हो गए आपके पास कि ये एटलीस्ट दस डायमेंशन तो आपको याद होने चाहिए। अब याद होने से याद आया कि भाई इसको याद कैसे करेंगे, तो याद करने के लिए एक छोटी सी कहानी। अब एक कॉलेज था, कॉलेज में क्या किया, psm वालों ने बहुत सारे बहुत सारे बहुत सारे बच्चों को फेल कर दिया, बहुत सारे बच्चों को फेल कर दिया, बहुत सारे बच्चों को फेल कर दिया। अब ये बच्चे गए कहाँ, यूनिवर्सिटी। यूनिवर्सिटी में जाके इन लोग वीसी से मिले और वीसी से बोला सर हमको फेल कर दिया, सर हमको फेल कर दिया, सर हमको फेल कर दिया। अब ना अभी तो एम पी एम एस यू हो गई है, तो एम पी एम एस यू में तो बढ़िया ठीक है, आ, सब आ, जानते हैं कि कौन कौन से सब्जेक्ट होते हैं। पहले तो अलग अलग यूनिवर्सिटी होती है, उनको क्या पता भाई psm क्या होता है, लेकिन अब वीसी को तो दिखाना है कि हाँ भाई हम देखेंगे, हम देखेंगे क्यों फेल किया फलाना ढिकाना। तो भाई उसी से एक निमोनिक निकला था कि वो वीसी को पता तो नहीं कि psm क्या है, लेकिन फिर भी देखते हैं क्या होता है। तो दैट डायमेंशनलेस वीसी ने psm सी, वो डायमेंशनलेस वीसी जो था उसने बोला चलो देखते हैं भाई कि क्या है भाई psm क्या है, कैसा है, क्यों हुए फेल बच्चे। तो डायमेंशनलेस वीसी ने psm सी कैसे याद करेंगे? डायमेंशनलेस का मतलब dimensionsofhealth, वीसी का मतलब V for vocational, C for cultural, ने का N for nutritional, E for environmental. PSM से तो हमेशा psm से तो तीन ही चीज़ याद आनी है, फिजिकल, सोशल एंड मेंटल, तो इसमें तो कोई पंगा नहीं है। सी देखा, सी एस ई ई, तो S for spiritual, E for emotional and E for economical. तो ऐसे आप याद कर सकते हो कि भाई डायमेंशनलेस वीसी ने psm सी, तो इससे आपको एटलीस्ट डायमेंशंस पूरे के पूरे याद हो जाएंगे, ठीक। तो इतनी चीज़ें एटलीस्ट हमको dimensionsofhealth में पता होनी चाहिए, दस डायमेंशंस तो पता होने चाहिए, ठीक। तो हमने health की डेफिनेशन देख ली, हमने health के डायमेंशंस देख लिए। अब और कुछ भी डायमेंशन से ही मिलती जुलती चीज़ें होती हैं, that is determinants of health. अभी डिटर्मिनेंट्स क्या हैं? डिटर्मिनेंट का मतलब क्या होता है भाई? डिटर्मिनेंट का मतलब होता है वो सारी चीज़ें जो डिटरमाइन करेंगी, जो ये देखेंगे कि आपकी health कैसी रहेगी, अच्छी बुरी, तो दैट इज डिटर्मिनेंट्स. काफ़ी कुछ ही डायमेंशंस जैसे ही होते हैं, लेकिन इनको अलग याद रखना डिटर्मिनेंट्स को, और डायमेंशंस को अलग याद रखना, क्योंकि अलग ही सवाल आ जाता है, इन्यूमरेट determinantsofhealth या इन्यूमरेट dimensionsofhealth. तो I will say इनको अलग अलग याद रखो, मिलती जुलती चीज़ें हैं लेकिन अलग अलग याद रखो, ठीक। Determinantsofhealth में सबसे पहले आएगा बायोलॉजिकल डिटर्मिनेंट। अब बायोलॉजिकल यानी कि हमारे अंदर की कुछ ऐसी बायोलॉजी है जो कि डिटरमाइन करेगी कि हमारी health खराब कैसे हो सकती है। जैसे कि कई बीमारियाँ होती हैं जो जेनेटिक ओरिजिन की होती हैं, जो हेरिडिटरी होती हैं। अब हमारे अंदर वो जीन अगर आ गया है तो आगे चल के हमको बीमारी हो सकती है, जैसे कोई क्रोमोसोमल एबनॉर्मेलिटी हो गई, या फिर डायबिटीज़ अगर हमारे हिस्ट्री में, हमारी फैमिली हिस्ट्री में है कि भाई पापा मम्मी को डायबिटीज़ है, या दादा दादी को थी, या नाना नानी को थी, तो हमको डायबिटीज़ होने के चांसेस हैं। तो that is biological determinant of health की हमारे अंदर की जीन ही डिटरमाइन करेंगे कि हमको वो बीमारी होगी कि नहीं, हमारी health बिगड़ेगी कि नहीं। उसके बाद बिहेवियरल डिटर्मिनेंट्स भी होते हैं। अब बिहेवियरल डिटर्मिनेंट्स का मतलब हमारा बिहेवियर ये तय करेगा कि हमको बीमारी होगी कि नहीं, होगी तो कौन सी होगी, हम हेल्दी रहेंगे कि नहीं। जैसे कि हमारी लाइफस्टाइल, अगर हम सेडेंट्री लाइफस्टाइल में रहेंगे, बैठे रहेंगे, एक्टिव नहीं रहेंगे, बहुत सारी बीमारियां हो सकती हैं। हमारी पर्सनल हैबिट्स जैसे कि दारू पीते रहो, सिगरेट पीते रहो, चरस गांजा मारते रहो, तो बीमारियां हो सकती हैं। हमारे कल्चर और बिहेवियर भी डिटरमाइन करता है कि हमारी health कैसी रहेगी, हमको कौन सी बीमारी होगी। तो ये सारे हो गए बिहेवियरल डिटर्मिनेंट्स। अब इन्हीं पे डिपेंड करता है, जैसे कि अगर डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं तो वहाँ के लोगों का बिहेवियर अलग तरह का है, वहाँ के लोग थोड़े सेडेंट्री लाइफस्टाइल के हैं, वहाँ के लोग ज़्यादा जंक फूड खाते हैं तो वहाँ पे ओबेसिटी वगैरह ज़्यादा देखने मिलती है, वहाँ के बिहेवियर में ड्रग एडिक्शन वगैरह ज़्यादा देखने मिलता है। इन कुछ वजहों से उनकी health बिगड़ती है। जबकि अगर हम डेवलपिंग कंट्रीज़ की बात करें तो यहाँ पे health किन किन बिहेवियरों की वजह से बिगड़ती है? लैक ऑफ सैनिटेशन, साफ सफाई नहीं रखते हैं और सैनिटरी लैट्रिन्स वगैरह नहीं है, उन वजहों से health ज़्यादा बिगड़ती है। उसके अलावा पुअर न्यूट्रिशन, खाना नहीं खाते हैं, ढंग का खाना नहीं खाते हैं, उन वजहों से यहाँ के लोगों की health, डेवलपिंग कंट्रीज़ के लोगों की health बिगड़ती है। और depend depends upon the behaviour. Developed countries में अलग बिहेवियर है लोगों का, उस वजह से अलग तरह की health प्रॉब्लम्स हैं। डेवलपिंग कंट्रीज़ में अलग बिहेवियर है, उस तरह से अलग health प्रॉब्लम्स हैं लोगों को। तो ये हो गया आपका बायोलॉजिकल और बिहेवियरल डिटर्मिनेंट्स। अब आता है एनवायरनमेंट। एनवायरनमेंट ना कभी भी आपसे कोई पूछे तो दो तरह के एनवायरनमेंट होते हैं, इंटरनल और एक्सटर्नल। इंटरनल एनवायरनमेंट क्या होता है? हमारा शरीर और उसके अंदर की सारी चीज़ें, यानी कि हमारे शरीर के टिश्यू, ऑर्गन, ऑर्गन सिस्टम, ये सभी। अब अगर ये सब कुछ आपस में मिलके अच्छे से काम करेंगे तो हम हेल्दी रहेंगे। अगर ये सब कुछ अच्छे से मिलके काम नहीं करेंगे, हमारे शरीर के एक एक अंग, ऑर्गन सिस्टम, टिश्यू, सेल अच्छे से काम नहीं करेंगे तो हमारी health खराब होगी, हम बीमार पड़ेंगे। एक्सटर्नल एनवायरनमेंट, एक्सटर्नल एनवायरनमेंट का मतलब हमारे आसपास का वातावरण अगर अच्छा रहेगा तो हम भी हेल्दी रहेंगे, अच्छा नहीं रहेगा, बहुत ठंड पड़ेगी, बहुत गर्मी पड़ेगी, बहुत बारिश होगी या साफ़ सफाई नहीं रहेगी तो हमारी health पे इफेक्ट पड़ेगा। समझ गए? तो एनवायरनमेंट में भी दो चीज़ें हैं, that is internal environment and external environment.
अब आता है सोशियो एक्टिव या सोशियो इकोनॉमिक डिटर्मिनेंट्स। अब सोशियो इकोनॉमिक डिटर्मिनेंट्स में आपको तीन चीज़ें याद रखनी, पैसा ही है सब कुछ यहाँ पे तो। इकोनॉमिक स्टेटस, बट ऑब्वियसली अगर आपका परचेजिंग पावर अच्छा है तो आप दवाइयाँ ले सकते हो, अच्छा ट्रीटमेंट ले सकते हो, अच्छी वैक्सीन खरीद सकते हो, आपकी health बेटर हो सकती है। एजुकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है हेल्दी होने के लिए, तो एजुकेशन एक बहुत इंपॉर्टेंट डिटर्मिनेंट है health का। क्यों? क्योंकि अगर आप लोग पढ़े लिखे होंगे तो वो ज़्यादा अच्छे से अपनी health का ख्याल रख पाएंगे, और उसमें भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है फीमेल एजुकेशन। याद रखना, एक फीमेल जो होती है वो सब होती है, वो एक बेटी होती है, एक बहन होती है, एक बहू होती है, एक माँ होती है, हर फेज़ में वो अपने परिवार का ख्याल रखती है। इसीलिए एजुकेशन बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है health को डिटरमाइन करने के लिए, और उसमें भी फीमेल एजुकेशन। फीमेल अगर आपके घर की एजुकेटेड है ना तो भाई साहब आप हेल्दी रहोगे, आपका परिवार हेल्दी रहेगा और बहुत अच्छा रहेगा। तो इसलिए फीमेल एजुकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आता है ऑक्यूपेशन। ऑक्यूपेशन फिर वही हो गया कि भाई देखो, अगर आपके पास काम है तो ये एक अलग ही अच्छी फीलिंग होती है कि हाँ भैया मेरे पास जॉब है, मैं पैसे कमा रहा हूँ, अपना ख्याल रख सकता हूँ, अपने परिवार का ख्याल रख सकता हूँ, ज़रूरतें पूरी कर सकता हूँ, सब। तो अच्छी अच्छी health रहती है, health को प्रमोट करता है अगर आप एम्प्लॉयड हो। वहीं अगर आपसे काम से निकाल दिया है आपको या आपका काम छूट गया है तो दिमागी रूप से आप विक्षिप्त हो जाते हो कि हे भगवान मेरे पास काम नहीं है, अब मैं क्या करूँगा, कैसे ख्याल रखूँगा। सोशली भी आप बहुत अलग हो जाते हो और लोगों से ज़्यादा मिलते जुलते नहीं हो, तो बट ऑब्वियसली आपकी फिजिकल मेंटल हर तरह की health आपकी ख़राब होगी अगर आपके पास काम नहीं है तो। तो ऑक्यूपेशन भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है या डिटरमाइन करता है health को। तो सोशियो इकोनॉमिक डिटर्मिनेंट्स में क्या क्या याद किया हमने? सोशियो इकोनॉमिक में हमने इकोनॉमिक स्टेटस देख लिया, एजुकेशन देख लिया और ऑक्यूपेशन, ये तीनों बहुत इंपॉर्टेंट डिटर्मिनेंट्स हैं health के। फिर आता है health सिस्टम। अब ये health सिस्टम क्या होता है? health सिस्टम हम health केयर डिलीवरी वाले चैप्टर में भी पढ़ चुके हैं, health care of the community वाले चैप्टर में भी पढ़ चुके हैं। अलग अलग तरह की सर्विसेज जो health केयर सिस्टम हमें प्रोवाइड करता है। For example health and family welfare services, अगर एक इंसान को health and family welfare services मिल रही है तो बट ऑब्वियसली उसकी health अच्छी रहेगी। पर्सनल और कम्युनिटी लेवल पे भी अच्छी सर्विसेज अगर उसको मिल रही हैं तो उसकी health अच्छी रहेगी। इम्यूनाइजेशन सर्विसेज अगर उसके बच्चों को मिल रही हैं तो बच्चों की health अच्छी रहेगी। सेफ वाटर सप्लाई वगैरह है तो उसके और उसके परिवार की health अच्छी रहेगी। तो ये सारे health सिस्टम हैं जो डिटरमाइन करते हैं कि आपकी health अच्छी रहेगी कि नहीं। तो health सिस्टम में हम सारी सर्विसेज बता सकते हैं। उसके अलावा एक बहुत इंपॉर्टेंट डिटर्मिनेंट होता है health का, that is ageing.
अब ना एजिंग, जैसे जैसे बंदा एजिड होता जाता है वैसे वैसे ही उसमें बीमारियां अपना घर देखने लगती हैं। तो जैसे जैसे एज होगी वैसे वैसे बीमारियों का प्रिवलेंस बढ़ने लगेगा, क्रॉनिक डिजीजेस बढ़ने लगेंगी, डिसेबिलिटीज़ बढ़ने लगेंगी। तो एजिंग भी एक बहुत इंपॉर्टेंट और इरिवर्सिबल डिटर्मिनेंट है health का कि भाई एजिंग तो होगी और एजिंग होगी तो धीरे धीरे बीमारियां भी आएंगी, डिसेबिलिटीज़ भी आएंगी। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है या इंपॉर्टेंट डिटर्मिनेंट है health का। फिर जेंडर, देखो भाई अलग अलग बीमारियां अलग अलग में होती हैं। मेल, कुछ बीमारियां होती हैं जो मेल्स में ज़्यादा पाई जाती हैं, कुछ बीमारियां होती हैं जो फीमेल्स में ज़्यादा पाई जाती हैं। तो अलग अलग बीमारियां अलग अलग जेंडर में मिलेंगी, इसीलिए हमको ना वुमेन्स health का ज़्यादा ख्याल रखना चाहिए। वही क्योंकि जो वुमेन है वो किसी के घर की बेटी भी है, किसी के घर की बहू भी है, फिर आगे जाके माँ भी बनेगी, इनफैक्ट आगे जाके सास भी बनेगी। तो वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी पूरी पूरी फैमिली की health में। तो वुमेन्स health का ख्याल हमको बहुत ज़्यादा रखना है, ठीक। तो ये तो हो गए आपके भाई साहब determinantsofhealth. अब याद कैसे करेंगे? एटलीस्ट सात हैं तो सात तो याद करने पड़ेंगे ना। तो कैसे डिटरमाइन करेंगे? तो ना फिर वही एक कहानी छोटी सी कि ज़्यादातर आप ना कॉलेजेस में लौंडों को देखोगे तो लौंडे कहाँ खड़े मिलेंगे आपको? लौंडे खड़े मिलेंगे आपको जीएच के सामने। जीएच के सामने खड़े रहेंगे, खड़े रहेंगे, खड़े रहेंगे, खड़े रहेंगे। क्या करते रहेंगे भाई? आज तेरे लिए भाभी ढूंढनी है। भाभी ढूंढनी है मतलब उसको खुद के लिए भी, भी ढूंढनी है। तो अब वो कोई बूढ़ी बूढ़ी थोड़ी ढूंढेगा, वो तो एकदम जीएच से एक एजलेस बीवी को कि भाई यंग डैशिंग बीवी चाहिए उसको। तो इसको कैसे याद करेंगे? क्यों खड़े होते हैं वहां पे? तो डिटरमाइन जीएच से एजलेस बीबी, ये यही तो कर रहा है, जीएच से ढूंढ रहा है एजलेस बीबी। तो डिटरमाइन से क्या होगा? डिटरमाइन से होगा determinantsofhealth. G H, G से क्या होगा? जेंडर। एच से क्या होगा? Health सिस्टम। से, से के एस से होगा सोशियो इकोनॉमिक, ई से होगा एनवायरमेंटल, एजलेस से होगा ageing, B B, B for biological and B for behavioural. तो डिटरमाइन जी एच से एजलेस बीबी, समझ गए? तो ये ऐसे आप याद कर सकते हो determinantsofhealth. देखो हमने देखा था डायमेंशंस जो थे वो दस थे और डिटर्मिनेंट्स तो थे वो एटलीस्ट ये सात आपको याद होने चाहिए। तो दस डायमेंशन और सात डिटर्मिनेंट्स एटलीस्ट मिनिमम से मिनिमम इतना तो आपको पता होना चाहिए dimensions and determinants of health में, ठीक। तो अब अगर मैं बात करूं क्वेश्चंस की, तो थ्योरी के बारे में अगर बात करें तो ना थ्योरी में बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टार क्वेश्चन है health. आपको सीधा आ जाता है डिफाइन health, इन्यूमरेट या describe briefly dimensions and determinants of health, सीधा सीधा। तो आपको ना लॉन्ग क्वेश्चन भी आता है health पे। अब आपको ना शॉर्ट नोट भी आ सकता है, या तो आपको डायमेंशंस पूछ लेंगे या तो आपको डिटर्मिनेंट्स पूछ लेंगे। आपको ना वेरी शॉर्ट नोट भी आ सकता है कि आपको बोल देते हैं भाई इन्यूमरेट करो DimensionsofHealth या इन्यूमरेट करो determinantsofhealth, तो ये भी आपको थ्योरी में पूछा जा सकता है। अब अगर मैं बात करूं वाइवा की, तो मैंने आपको पहले ही बोल दिया भाई साहब डेफिनेशन तो वाइवा की सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि डेफिनेशन नहीं बनी ना तो आप सीधा सीधा आप फेल हो सकते हो। तो डेफिनेशन तो आपको बननी चाहिए, डेफिनेशन बननी चाहिए health की, और ना कंठस्थ होनी चाहिए वर्ड टू वर्ड। जैसे मैंने कहा था तीन भागों में विभाजित है, आपको तीन भाग अच्छे से याद होने चाहिए। तो health की डेफिनेशन आपसे बननी चाहिए वाइवा के लिए। उसके बाद ना एटलीस्ट नाम पता होना चाहिए वाइवा में DimensionsofHealth के, तो वो दस नाम आपको याद करने हैं। तो आप कैसे करोगे दस नाम DimensionsofHealth के, तो डायमेंशनलेस वीसी ने psm सी, ऐसे आप याद कर सकते हो। अगर मैं बात करूं डिटर्मिनेंट्स की, तो डिटर्मिनेंट्स में भी एटलीस्ट वाइवा के लिए आपको ना नाम याद होने चाहिए, तो वो सात नाम कैसे याद करोगे, तो डिटरमाइन जी एच से एजलेस बी बी, ठीक। तो ऐसे आप determinantsofhealth भी याद कर सकते हो, एटलीस्ट नाम तो याद कर सकते हो। उसके बाद अगर मैं बात करूं एमसीक्यूज की, तो जितने भी अंडरलाइन पार्ट हैं हमारे नोट्स और हमारी स्लाइड्स में, वो सब अलग-अलग पीजी एंट्रेंस एग्जाम में पूछे गए एमसीक्यूज हैं। तो एक एमसीक्यू मुझे मिला था कि भाई health में क्या-क्या चीज़ें होती हैं, तो ये सबसे बेसिक क्वेश्चन है physical, mental and social health. उसके अलावा एक एमसीक्यू मेरे को वो भी मिला था इसकी आखिरी लाइन पे कि भाई किस तरह की, तो socially and economically productive life रहने की क्षमता। उसके बाद डायमेंशंस पे मेरे को अलग से मिला तो नहीं, लेकिन एटलीस्ट इनके ना नाम याद कर लेना, उस पर एमसीक्यू बन सकते हैं। डिटर्मिनेंट्स में मेरे को बिहेवियरल पे मिला था कि बिहेवियरल में क्या-क्या चीज़ें आएंगी, तो उसमें लाइफस्टाइल बिहेवियरल के अंदर आती है, ये मुझे एक एमसीक्यू मिला था, ठीक। तो इतनी चीज़ें हैं जो आपको health, dimensionsofhealth and determinantsofhealth में पता ही होनी चाहिए। Thank you.